तो आज की जो प्रॉपर्टी करने वाले हैं वो है हमारी rhombus. तो कभी आपने अगर rhombus को देखा हो तो rhombus और स्क्वायर जो है इनकी properties मिलती जुलती है कि अगर स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती हैं तो rhombus की सारी साइड्स इक्वल होती हैं। अगर स्क्वायर का पैरामीटर जो है वो फोर ए है तो rhombus का पैरामीटर भी जो है वो फोर ए ही होता है। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो rhombus को स्क्वायर से अलग बनाती है वो जानेंगे हमारे आज के सेशन में। चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन जो कि होने वाला है rhombus के ऊपर। तो जैसा कि स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया था कि rhombus और स्क्वायर में क्या डिफरेंस है, कि जैसे कि स्क्वायर की सारी साइड्स इक्वल होती हैं, rhombus की भी जो साइड जो है वो इक्वल होती हैं कि अगर ये ए है तो फिर ये भी साइड्स ए होगी, सारी साइड जो है इनकी इक्वल होती हैं। क्या डिफरेंस है rhombus और स्क्वायर में? तो स्क्वायर और rhombus में बस इतना सा डिफरेंस है, जो स्क्वायर जो है वो एकदम स्ट्रेट होता है इस तरीके से, और rhombus जो है वो हल्का सा आपका टेढ़ा होगा, जैसे इस ग्राफ में आपको शोन है। तो कहने का मतलब ये है कि जो मेन डिफरेंस है स्क्वायर और rhombus के अंदर वो ये है इनके एंगल्स का, कि स्क्वायर के सारे एंगल जो हैं वो आपके होते हैं 90 डिग्री, लेकिन यहाँ पे जो एंगल होंगे वो 90 डिग्री के नहीं होंगे, ये 90 डिग्री का नहीं होगा। समझ रहे हो कि स्क्वायर और rhombus में बस इतना फर्क है कि स्क्वायर के एंगल सारे 90 डिग्री के होते हैं और इसके एंगल जो है वो 90 डिग्री के नहीं होते हैं। और जैसा कि मैंने आपसे पहले ही बोला था कि अगर जिस भी properties के एंगल सारे 90 डिग्री के होंगे क्वाड्रिलेटरल के अंदर, उसका डायगोनल की लेंथ भी इक्वल होगी। अब यहाँ पे जब इसके एंगल 90 डिग्री के नहीं है, it means इसके जो डायगोनल की लेंथ है, इसकी लेंथ और इसकी लेंथ ये सेम नहीं होने वाली, लेंथ इनकी अलग अलग होगी। समझ गए मेरी बात कि अगर एंगल सारे 90 डिग्री के हैं तो डायगोनल की लेंथ भी इक्वल होगी, बट अगर 90 के नहीं है तो डायगोनल की लेंथ जो है वो इक्वल नहीं होने वाली है। अब समझ लेते हैं इसकी properties है क्या। अब यहाँ पे ये डायगोनल मीट करते हैं, यहाँ पे मिल रहे हैं, यहाँ पे एंगल जो है वो 90 डिग्री का बनता है कि जहाँ भी एंगल जो है वो मीट करेंगे वहाँ पे जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का हो जाएगा, वहाँ पे जहाँ पे डायगोनल आपके मीट करते हैं। क्लियर? चलिए, तो ये सारी साइड्स इक्वल हो गई। अब चलते हैं इसके फॉर्मूले के ऊपर। तो फर्स्ट फॉर्मूला जो है वो आपका हो जाएगा इसका एरिया निकालने का। तो एरिया का formula half diagonal one into diagonal two, कि ये डायगोनल वन होगा हमारा और ये डायगोनल टू हो जाएगा हमारा, ठीक है। वाइस वर्सा, आप उसको भी डायगोनल वन दे सकते हो, इसको भी डायगोनल टू दे सकते हो। तो दोनों का प्रोडक्ट उसका हाफ करना है, वो आपका होगा एरिया ऑफ rhombus. सेकंड इसका आ गया आपका, ये एक प्रॉपर्टी होती है A C square plus B D square, मतलब ये डायगोनल का square plus B D square और ये डायगोनल का स्क्वायर, ये आपका इक्वल होता है फोर ए बी स्क्वायर। तो ए बी क्या है आपका, कोई भी साइड ले लो, ठीक है। ये भी आपको एक प्रॉपर्टी याद रखनी पड़ेगी, ये दोनों डायगोनल का स्क्वायर का सम जो है किसी भी एक साइड के स्क्वायर के सम के इक्वल होता है, क्योंकि ऑल साइड्स इक्वल होती है तो आप कोई भी साइड पिक कर सकते हो। क्लियर? अगला चलते हैं नेक्स्ट, साइड निकालने का फॉर्मूला। अगर आपको साइड निकालनी है तो साइड निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा, one by two diagonal one का स्क्वायर प्लस डायगोनल टू का स्क्वायर। ओके, एक फॉर्मूला पैरामीटर का, तो पैरामीटर आपको पता है सम ऑफ ऑल साइड्स होता है, सारी साइड्स इक्वल है तो फोर ए, तो स्क्वायर का पैरामीटर और rhombus का पैरामीटर ये दोनों जो है वो सेम होते हैं, फोर ए। क्लियर? चलिए अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं इसके ऊपर, rhombus के ऊपर कुछ बेसिक क्वेश्चंस। द फर्स्ट क्वेश्चन आपको दिया हुआ है, the length of diagonal of a rhombus Are 20 and 48 meter. Find the perimeter of the rhombus. तो rhombus का पैरामीटर निकालना है हमको। पैरामीटर क्या होगा, जिसका फॉर्मूला होता है फोर ए, ए मतलब साइड। अब इस क्वेश्चन में हमको साइड नहीं गिवन है, गिवन क्या है, डायगोनल। तो साइड का फॉर्मूला मैंने अभी आपको लिखाया कि अगर आपको साइड निकालनी है तो किस तरीके से निकलेगी, डायगोनल वन का स्क्वायर प्लस डायगोनल टू का स्क्वायर, उसका अंडर रूट और उसका हम कर देंगे हाफ। ठीक है, अब डायगोनल वन हमारा कितना हो जाएगा, ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस फोर्टी एट का स्क्वायर और उसका अंडर रूट, और इसका हाफ करना है बाद में हमको। ट्वेंटी का स्क्वायर आपका होता है फोर हंड्रेड, फोर्टी एट का स्क्वायर जो है टू कम करें अब टू थ्री जीरो फोर, तो ऐड होके बन जाएगा हमारा two seven zero four. Two seven zero four जो है वो होता है फिफ्टी टू का, तो फिफ्टी टू ये कैंसिल होकर आपका वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी सिक्स, तो इसकी साइड होगी ट्वेंटी सिक्स। अब यहाँ पुट करते हैं फोर इंटू ट्वेंटी सिक्स, तो आपकी वैल्यू आ जाएगी वन जीरो फोर यूनिट है इसके मीटर। क्लियर? आपको दो डायगोनल गिवन थे, क्वेश्चन में आपसे पैरामीटर पूछा गया था और पैरामीटर होता है सम ऑफ साइड्स में। अगर पैरामीटर निकालना है तो आपको साइड का पता होना चाहिए, और साइड कैसे मिलती है, थ्रू डायगोनल, उसका फॉर्मूला है हाफ डायगोनल वन का स्क्वायर प्लस डायगोनल टू का स्क्वायर उसका अंडर रूट। तो वहां वैल्यूज पुट की, हमने साइड निकाली, जब साइड मिल गई उसको पैरामीटर में पुट करके हमको पैरामीटर मिल गया वन जीरो फोर मीटर। क्लियर यहाँ तक? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट है find the area of rhombus. तो जब एरिया निकालने को बोला है, सबसे पहले फॉर्मूला लिख लेते हैं। एरिया का फॉर्मूला होता है one by two diagonal one into diagonal two. Clear? Which measures 20 centimeter one side, एक साइड दे दी उसको एंड वन डायगोनल गिवन है आपको, तो हमको दोनों डायगोनल चाहिए होते हैं एरिया निकालने के लिए। हमको गिवन एक साइड एक डायगोनल, तो क्या करेंगे हम साइड का फॉर्मूला लगाएंगे कि साइड हमको गिवन है 20, तो साइड का फॉर्मूला होता है one by two under root diagonal one का स्क्वायर, वो हमको गिवन है twenty four plus diagonal two का स्क्वायर, ये हमको नहीं गिवन है। यहां से हम ये फाइंड करेंगे, तो टू इधर आके मल्टीप्लाई होगा फोर्टी, अंडर रूट इधर आके हमारा बन जाएगा स्क्वायर, तो 40 का square is equal to 24 का स्क्वायर आपका होता है 576 प्लस डायगोनल टू का स्क्वायर, तो ये आपका हो गया 1600, जिसमें से माइनस हो जाएगा आपका 576, ठीक है, और इसका हो जाएगा अंडर रूट, क्योंकि डायगोनल टू का स्क्वायर है और स्क्वायर को इधर लेके आएंगे तो अंडर रूट हो जाएगा। अब ये माइनस करेंगे 4201, तो 1024 किसका स्क्वायर है, 52 का आगे, सॉरी 52 नहीं, गलत हो गया, 32, 32, तो 32 का स्क्वायर हो जाएगा आपका 1024। अब यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे one by two diagonal one तो हमको ऑलरेडी गिवन था 24, डायगोनल टू अभी हमने फाइंड कर लिया है 32, यहाँ से वैल्यू सॉल्व करते हैं, 12 से कैंसिल होगा, 12 इंटू ट्वेंटी फोर, थर्टी सिक्स और thirty eight, three eighty four unit है इसके सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर? हमको क्वेश्चन में गिवन था एक डायगोनल और गिवन था एक साइड, हमको एरिया निकालने के लिए दोनों डायगोनल पता होना चाहिए। It means हमको साइड का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। साइड के फॉर्मूले से हमने दूसरा डायगोनल निकाला जो कि हमारा आया 32, फिर उसको हमने एरिया के फॉर्मूले में पुट करके एरिया फाइंड किया 384 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर? ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन थे आज के rhombus के ऊपर। हमको बेसिकली इसके फॉर्मूले देखने थे कि फॉर्मूले होते क्या है rhombus के, उसकी एप्लीकेशन देखनी थी। अब जब मिसलेनियस क्वेश्चन आएंगे उसके अंदर rhombus की प्रॉपर्टी भी अगर यूज होगी तो हम देखेंगे उसको कैसे करना है। आज की वीडियो के लिए इतना ही, धन्यवाद।